मैं अपनी पत्नी को लेकर आया इनका नौवा महीने चल रहा मैंने आप पहले वोट डालो मैं एजेंट से बात कर कर अब वहाँ पता पड़ा कि मेरी वोट पहले ही गिरा हुई है। इन्होंने तो अभी गिरी है मेरी मैं लगाता हूँ साइन करता हूँ वहाँ अंगूठा लगा हुआ मेरा। ऐसे कैसे गिर जाएगी मेरे वोट कोई डाल सकता आगे?
क्या मानते हैं
फर्जी वोटिंग डली है।
ये कह रहे हैं कि वो हम तुम्हारा वोट डल गया।
पोस्टल बैलेट से आपने वोट डाला था क्या?
पोस्टल हाँ हाँ नहीं।
क्या बोल रहे हैं अंदर अब?
ये कह रहे हैं कि पोस्टल बैलेट से आपका वोट डल गया।
अब क्या हुआ?
उत्तर प्रदेश में पहले चरण के मतदान शुरू होते ही भाजपाइयों की गुंडागर्दी और उनके वोटों की डकैती, लोगों से जबरदस्ती बीजेपी को वोट डलवाने का मामला सामने आना शुरू हो चुका है। प्रशासन की तमाम तैयारियाँ और सेटिंग की पोल भी खुलने लगी है। वोट में धांधली करने की तस्वीरें एक के बाद एक सुबह से ही लगातार सामने आ रही है। आगरा जिले की बाह विधानसभा में बीजेपी प्रत्याशी पक्षालिका सिंह के समर्थक लोगों को वोट नहीं डालने दे रहे हैं। वोटरों की पर्ची वहाँ पर छीनी जा रही है और जबरदस्ती उनकी पर्ची छीनकर बीजेपी को खुद से वोट दिया जा रहा है। ये कहना है वहाँ के लोगों का, जो साफ-साफ मीडिया के सामने कैमरे पर आके ये बता रहे हैं कि कैसे बीजेपी प्रत्याशी के समर्थक, उनके कार्यकर्ताओं ने गुंडागर्दी की और गुंडागर्दी करते हुए बीजेपी के गुंडे वहाँ पहुँचे और लोगों के पर्चे छीने और जबरदस्ती बीजेपी के पक्ष में वोट किया।
मोहन है।
श्याम मोहन ये बताइए यहाँ पोलिंग स्टेशन नहीं है क्या दिक्कत हुई क्यों यहाँ नहीं है?
पहले हमारे गाँव में पोलिंग स्टेशन था। इनने जबरदस्ती ठाकुरों ने रानी पचालिका सिंह ने मेन, मेन चीज ये है रानी पचालिका सिंह। उनने यहाँ से हमारा पोलिंग बूथ इसीलिए उठा के ले गए हम वोट वहाँ नहीं डालने दें रेखा वालों का किसी का।
आज क्या घटना हुई?
आज ये पर्ची छुड़ा ली साहब सबकी वोट नहीं डालने दे रहे किसी को।
क्यों ऐसा पर्ची क्यों छिना रहे हैं?
पता नहीं अनुज भदौरिया जी ने सब पर्ची छुड़ा ली। हाँ? वो उनका वोट डाल लेते।
यूपी चुनाव में जीत के लिए बीजेपी जो कर रही है ये सीधे-सीधे लोकतंत्र की हत्या है, जहाँ चुनाव के नाम पर वोटिंग में खुलेआम धांधली की जा रही है। पहले फेज की वोटिंग में हर जगह भाजपाइयों का यही हाल देखने को मिल रहा है। हार का डर बीजेपी वालों के अंदर इस कदर समाया हुआ है कि वोट की चोरी करने पर, वोटों की डकैती करने पर उतर आए हैं। लोगों से जबरदस्ती वोट करवाने पर उतर आए हैं, वोटों की डकैती करनी पड़ रही है। वोटिंग के बीच आगरा जिले के पिनाहट में बीजेपी के पक्ष में वोट डलवाने का आरोप पीठासीन अधिकारी पर लगा। ये आरोप बुजुर्ग मतदाता के परिजनों ने लगाया है। आपको बता दें कि एक बुजुर्ग मतदाता के परिजनों का कहना है कि वो बीएसपी को वोट देना चाहते थे, लेकिन पीठासीन अधिकारी ने जबरदस्ती बुजुर्ग से भाजपा को वोट डलवा दिया, जिसके बाद बूथ संख्या 126 उदयपुर खालसा पर लोगों ने हंगामा किया और पीठासीन अधिकारी को बदलने की मांग की।
नाम है आपका?
मेरा मोहम्मद दानिश है सर नाम।
अच्छा अभी आप अपनी पत्नी के साथ ये वोटिंग डाल वोट करने के लिए आए हैं क्या हुआ?
हाँ अभी ठीक मैं अपनी पत्नी को लेकर आया इनका नौवा महीने चल रहा मैंने आप पहले वोट डालो, मैं एजेंट से बात कर कर अब वहाँ पता पड़ा कि मेरी वोट पहले ही गिरा हुई है। इन्होंने तो अभी गिरी है मेरी, मैं लगाता हूँ साइन करता हूँ, वहाँ अंगूठा लगा हुआ मेरा। ऐसे कैसे गिर जाएगी मेरे बगैर वोट कोई डाल सकता आगे?
अच्छा आप क्या मानते हैं फर्जी वोटिंग?
फर्जी वोटिंग डली है, जब मैंने वोट डाली नहीं है तो मैं तो अभी लेकर आया हूँ बिल्कुल घर से जस्ट।
अच्छा इसकी कहीं शिकायत आप करने वाले हैं?
हाँ शिकायत होनी चाहिए इसकी कायदे में।
इस हंगामे के बाद भी चुनाव आयोग अब तक मौन है। अब तक इन मामलों पर कोई भी संज्ञान नहीं लिया गया और ऐसी ही तस्वीरें एक के बाद एक सामने आ रही है। उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में भी यही हाल देखने को मिला। वहां पहले चरण के मतदान में भारी शिकायतें आ रही है। कई बुजुर्ग ऐसे हैं जो आज मतदान करने के लिए केंद्रों पर पहुंचे और उन्हें वहां पता चला कि उनका वोट पोस्टल बैलेट से पहले ही डाला जा चुका है। गाजियाबाद के एक पोलिंग बूथ के बाहर खड़ी बुजुर्ग मुस्लिम महिला का ये वीडियो आप देखिए। इस महिला का नाम नसीम है और नसीम का आरोप है कि जब वो वोट डालने पहुंची तो उन्हें बताया गया कि उनका वोट पहले ही पोस्टल बैलेट से डाला जा चुका है। महिला का कहना है कि उन्होंने वोट डाला ही नहीं, लेकिन यहाँ लोगों का कहना है कि उनकी वोटिंग हो चुकी है।
नाम है कहाँ से आई हैं और क्या समस्या है?
नसीम
बताइए क्या समस्या है आपकी?
ये कह रहे हैं कि वो हम तुम्हारा वोट डल गया।
पोस्टल बैलेट से आपने वोट डाला था क्या?
पोस्टल हाँ हाँ नहीं।
क्या बोल रहे हैं अंदर अब?
ये कह रहे कि पोस्टल बैलेट से आपका वोट डल गया।
अब क्या हुआ फिर?
नहीं डाला नहीं है।
इस तरह से सुबह से अब तक कई ऐसे मामले, कई ऐसी तस्वीरें और वीडियो सामने आ चुके हैं जहां बीजेपी के द्वारा इस तरीके से वोटों की डकैती की जा रही है, वोटों को लेकर के धांधली की जा रही है, क्योंकि निष्पक्ष चुनाव से बीजेपी के जीतने की उम्मीद ना के बराबर है और बीजेपी इस बात को बहुत ही अच्छे से जानती है। रिजल्ट के पहले ही बीजेपी ने इन सारे कारनामों को करके दिखा दिया है कि बीजेपी ने रिजल्ट के पहले ही घुटने टेक दिए। पहले चरण के मतदान में भारी शिकायतें सामने आई जो सब भाजपा से जुड़ी थी। कई बुजुर्ग ऐसे हैं जो आज मतदान करने के लिए केंद्रों पर पहुंचे और वहां उन्हें पता चला कि पोस्टल बैलेट से पहले ही वोट डाला जा चुका है और सभी जगह शिकायत बीजेपी को लेकर ही सामने आई, जहां कभी बीजेपी के कार्यकर्ता तो कभी अधिकारी, कभी उनके समर्थक लोगों को जबरदस्ती बीजेपी को वोट डलवाते दिखे। और ये तो बस शुरुआत है, अभी तो छह चरणों के चुनाव बाकी हैं, लेकिन फिलहाल इन सब मामले के सामने आने के बाद ये देखना होगा कि इन आरोपों पर चुनाव आयोग क्या संज्ञान लेता है। Bureau report, the VPN TV.